नमस्कार, मैं विष्णु प्रभाकर हूँ, ये गोरखपुर एक्सप्रेस न्यूज़ है। और भाई साहब, आप सबको आज आपके Gaon Wale Reporter भोजपुरी भाषा के सबसे शुद्ध और सीधा गायक से मिलवाने वाले हैं। शुद्ध और सीधा इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ना ही कोई फिल्मी बैकग्राउंड, ना ही कोई बड़े घर का लड़का, उसके बावजूद भी अपने दम पे हिंदुस्तान की लगभग 25% आबादी को अपना दीवाना बना चुका है। जी हाँ, 1-2 लाख नहीं, 1-2 करोड़ नहीं, 10-15 करोड़ नहीं, बल्कि 35 करोड़ लोगों ने इनके विडियो को देख चुका है, सिर्फ एक वीडियो को। तू हंस के बोललू ए जान, तो कहीं बाजार में कहीं शादी में जाएंगे तो काला काला काजल, तो कहीं अपने मामा के घर जाएंगे तो नीली नीली अखिया सुनने को आप सबको मिल जाएगा। एक ही नाम, एक ही गायक Awanish Babu हमारे साथ हैं। Awanish Babu का पहले स्वागत करते हैं। और Awanish Babu का गाना सबसे पहले उन तमाम कलाकारों के लिए जो है एक सीख है जो बलगटी दो अर्थी गाकर भोजपुरी भाषा को बदनाम करते हैं और उनको लगता है शॉर्टकट तरीके से गंदा गाकर हम आगे बढ़ जाएंगे। तो जाहिलो सुन लो, एक ऐसा गायक भी है जो भोजपुरी भाषा का नाम और पहचान बढ़ाकर कुछ अच्छा कर रहा है और सुपरस्टार भी बन गया है अच्छा गीत गाकर। अवनीश भाई हैं, Awanish Babu से बात करते हैं। अवनीश भाई, बहुत बहुत स्वागत है।
स्वागत है सर, नमस्कार आपको।
कैसे हैं अवनीश जी?
बहुत बढ़िया है सर।
तो ये बताइए, क्या जादू किए हैं आपकी 40-50 करोड़ लोग आपके वीडियो देख चुके हैं।
और सर लोग देखना चाहते हैं इसलिए देख चुके हैं और वो चाहते हैं कि भोजपुरी में कुछ अच्छा हो लगातार, और काफ़ी टाइम से वो लोग वेट कर रहे थे कुछ तो ऐसा हो जो भोजपुरी का में अच्छा चीज़ें हो, नज़रिया बदले।
नज़रिया बदले।
और
अच्छा, मेरा एक सवाल है अवनीश भाई, आ, कि बहुत सारे लोग आपकी भाषा भोजपुरी भाषा में, भोजपुरी हमारी भाषा है, लेकिन भोजपुरी इंडस्ट्री की बात करें, भोजपुरी इंडस्ट्री के बहुत सारे कलाकार शॉर्टकट तरीके से बलगटी गा के, दो अर्थी गा के सोचते हैं हम सुपरस्टार बन जाएंगे। वहीं आप सीधा गाना गाकर स्टार बन गए, तो कहीं ना कहीं उन कलाकारों के लिए एक तमाचा भी है और एक जवाब भी है। क्या है, भोजपुरी में सीधा गीत गाकर स्टार बना जा सकता है ना?
बिल्कुल बनाया जा सकता है और भोजपुरी दर्शकों ने ये साबित कर दिया है, क्योंकि जो tu has ke bolalu song है भोजपुरी का मोस्ट लाइक सॉन्ग है, 1.5 मिलियन उसके लाइक हैं, उतना किसी भोजपुरी सॉन्ग का नहीं है।
जी। हाँ। अच्छा,
तो लोग जवाब दे चुके हैं कि मतलब अच्छा होगा तो वही सबसे बेस्ट होगा।
तो जिन कलाकारों को लगता था कि सा- खाली दो अर्थी गा, गीत गाकर आगे बढ़ा जा सकता है, उनको जवाब मिल गया है।
उनको मिल गया और उनकी गलती पहले ही हो गई थी, हो गई थी क्योंकि वो शुरुआती वैसे कर दिए थे, उस चीज़ से वो, वो आज तक बाहर नहीं निकल पाए।
अच्छा, बहुत सारे लोग अच्छे गीत गाकर तो हिट हो जाते हैं, बाद में अ, दो अर्थी गाने लगते हैं। तो क्या Awanish Babu अपना ट्रैक तो नहीं बदलेंगे ना? जो आपका नाम है, जैसे मैंने भी कैमरे पे आपकी तारीफ किया है, सीधा और शुद्ध गीत गाते हैं, तो कभी कहीं ऐसा ना हो कि आप भी उन्हीं के खेमे में चले जाएं।
बिल्कुल नहीं सर, हम लोग जब आए भी थे, जब स्ट्रगल भी कर रहे तब भी वही काम कर रहे थे, अब अच्छा हो रहा है तब भी वही कर रहे हैं, और कल भी ऐसे ही करते रहेंगे।
अच्छा, अब कैसा लगता है Awanish Babu जब आप अपने गांव में चाहे कहीं भी जाते होंगे शादी में, तो आपको लोग पहचान लेते होंगे, आपके नाम से वाकिफ़ हैं, आपके गाने से वाकिफ़ हैं, तो कैसा लगता है?
बहुत अच्छा लगता है सर, और वो लोग तारीफ़ करते हैं, कहते हैं कि एक तुम ही हो, लेकिन ऐसे ही काम करते रहो, डरना नहीं, कोई नहीं, आगे मेहनत करते रहो।
अच्छा, पारिवारिक सपोर्ट कैसा मिलता है अवनीश जी?
पारिवारिक सपोर्ट अब अच्छा मिल रहा है, पहले नहीं मिलता था, अब लोग सपोर्ट कर रहे हैं, कह रहे हैं कि ऐसे ही काम करते रहो, तुम बढ़िया कर रहे हो।
अब तो लगातार आप बड़ी बड़ी कंपनियों से गा रहे हैं, तो कंपनियों का कैसा सपोर्ट मिल रहा है ताकि आ, एक नेम फेम हो जाने के बाद फाइनेंशियली कंडीशन भी बेहतर होना चाहिए और ताकि आप सेलिब्रिटी हैं, एक तरह से सुपरस्टार हैं। मुझे लगता है ये पूर्वांचल के पहले ऐसे स्टार हैं जिनका गीत इतने बड़े लेवल पे सुना गया है, देश नहीं बल्कि विदेशों में लोग सुनते हैं। तो अब कैसा लगता है और फाइनेंशियल कंडीशन, जो फाइनेंशियल हालत है आपके परिवार की, कितनी मजबूत हो रही है?
फाइनेंशियली तो ठीक है, क्योंकि हर आदमी कुछ ना कुछ कर रहा है, फैमिली में सब लोग पढ़े लिखे हैं, जॉब कर रहे हैं, तो उसका तो कोई उतना दिक्कत नहीं है।
जी जी। हम्म।
रही बात कंप, बड़ी कंपनियों को, तो उतना पॉजिटिव रिस्पांस उनका नहीं है जिस तरीके से होना चाहिए।
नहीं है,
और ये भोजपुरी के लिए दुर्भाग्य है।
दुर्भाग्य है ना,
भोजपुरी में दो ही चीज़ नहीं है, एक तो कोई कंपनी नहीं है और दूसरा कोई अच्छा मीडिया नहीं है।
कंपनी नहीं है, अच्छा मीडिया नहीं है। क्या, क्या मीडिया में क्या दिक्कत है बताइए, हम तो आपके पास आ गए हैं चल कर। <laughs> जी
आप चल के आ गए उस तरीके से, उस स्केल से जिस तरीके को भोजपुरी को दिखाया जाना चाहिए, पोर्ट्रेट करना चाहिए, वो लोग दिखा नहीं पाते हैं।
जी जी जी।
जो अच्छी चीज़ें हैं उसका, क्योंकि बुराई तो एकदम से कभी ख़त्म हो नहीं सकती, अच्छाई बुराई दोनों साथ रहती है।
अच्छा। नहीं। जी जी जी।
तो अच्छाई जितनी भी हो, थोड़ी सी ही हो, तो उसको हाईलाइट करके आगे लाया जाए और जितनी बुराइयाँ उसको ढक के रखा जाए, जिससे इंडस्ट्री और सुंदर दिखे।
बिल्कुल। बिल्कुल। तो ये कहीं ना कहीं भोजपुरी के जो जो कलाकार हैं, बड़े कलाकार हैं, ये उनकी भी तो दिक्कत है। इंडस्ट्री में वाद विवादों का दौर चलता है, लोग घर में ही लड़ते हैं, तो बाहर वाले कैसे समझेंगे कि ये लोग अच्छे लोग हैं। ताकि बहुत सारे कलाकार हैं, इंस्पिरेशन है बहुत सारे लोगों के लिए, ताकि हमारी भोजपुरी जानने सुनने समझने वाले लोग तीसों पैंतीसों करोड़ से ज़्यादा लोग हैं। अब भोजपुरी में तमाम स्टार हैं जो देखते हैं Facebook पर आकर लाइव रोने लगते हैं, गाने लगते हैं, गाली देने लगते हैं। तो ये कहीं ना कहीं उन कलाकारों का भी तो दोष है। आप भी एक कलाकार हैं और चर्चित कलाकार हैं।
सर उनको ध्यान देना चाहिए कि जो पर्सनल लाइफ है, जो पब्लिक लाइफ है, वो दोनों अलग है। पर्सनली आप जो भी हो अपने घर में रहिए, जब पब्लिक के बीच में जाइए तो वही बातें कहिए जो पब्लिक के लिए अच्छा हो, समाज के लिए अच्छा हो।
अवनीश जी, कल तक, कुछ दिन पहले तक आप स्ट्रगलर थे, अब आप सेलिब्रिटी हैं, तमाम युवा आपको फॉलो कर रहे हैं, आपके गानों को फॉलो कर रहे हैं और चाह रहे हैं आपकी तरह सुपरस्टार बनना, आपकी तरह नेम फेम कमाना। तो उनके लिए क्या सजेशन रहेगा और तमाम युवा जो गायक भी बनना चाहते हैं उनके लिए क्या कहना चाहते हैं?
मैं उनके लिए कहना चाहता हूँ जो वो जो भी काम कर रहे हैं वो उस काम को लगातार करें और अच्छे से अच्छे गाने ही करने हैं भोजपुरी में, क्योंकि वही लंबा चलता है और उनकी एक पहचान अच्छी बनेगी और वो लंबा करियर बना सकते हैं।
तो अच्छा, एक और बात देखा जाता है कि अभी जो भोजपुरी के कलाकार होते हैं उनके गाने हिट होते हैं तो फाइनली हीरो बन जाते हैं। आपके भी चार पांच गाने सुपर डुपर हिट हो गए हैं, तो Awanish Babu के का क्या तैयारी है? Awanish Babu कब हीरो बन रहे हैं या क्या है दिमाग में, क्या चल रहा है?
सर हीरो नहीं बनना है, हीरो बनाना है, क्योंकि जो सिंगर एक्टर तो आज पंद्रह बीस सालों से भोजपुरी में बन रहे हैं।
हीरो बनाना है। जी जी।
भोजपुरी हमारी वही की वही है, जहाँ शुरुआत हुई थी इतनी आगे थी, आज पीछे हो गई है।
वहीं की वहीं।
तो कहीं ना कहीं उन लोगों को पीछे होके अच्छे एक्टर और एक्ट्रेसेस को आगे करना चाहिए, जिससे भोजपुरी आगे जाए।
देखिए, ये बड़ी अच्छी पहल है अवनीश की।
ताकि अ, भोजपुरी इंडस्ट्री का एक कलाकार अगर हिट हो जाता है अ, एक गाने उसके 10-20 लाख लो- लोग देख लेते हैं तो उसके दिमाग में चलने लगता है भैया अब हमको हीरो बनना है। लेकिन ये भाई साहब के 50 करोड़ से ज़्यादा लोग वीडियो देख चुके हैं, लेकिन इनका कहना है कि भैया हीरो नहीं बनना है, हीरो बनाना है। ये बहुत अच्छी बात है कि उन कलाकारों को भी मौका मिलना चाहिए अ, ताकि भोजपुरी इंडस्ट्री में तो वैसे अ, गायकों का ही कब्जा है। क्यों अवनीश जी?
जी हाँ, बिल्कुल। और जो जो आर्टिस्ट लेते भी हैं वो लो, लोकल नहीं होते हैं।
हाँ।
जो एक्ट्रेस लाएंगे फिल्म में, कोई गुजरात का है, कोई महाराष्ट्र का है, कोई राजस्थान का है, तो उनको हमारे कल्चर के बारे में, हमारे लोगों के बारे में, हमारी भाषा के बारे में ना उतना नॉलेज होता है।
हाँ।
तो जो चीज़ उनको अच्छे से करना चाहिए वो लोग नहीं कर पाते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करना चाहिए कि जो एक्ट्रेसेज हो, जो एक्टर हों, बिहार के हों, यूपी के हों, जो भोजपुरी से एकदम रचे बसे हों, सालों से जानते हों उस भाषा को, तो और उसका इम्पैक्ट अच्छा आएगा।
बिल्कुल। अच्छा अवनीश भाई देखिए, भोजपुरी में जो गायक होते हैं उनका कोई गाना पाँच मिलियन दस मिलियन चला जाता है तो पूरा भौकाल बचा देते हैं सोशल मीडिया पर। हाँ, आपका महाराज इतना गाना चल गया, आप क्यों नहीं भौकाल बना रहे हैं?
और भौकाल मेरा होगा तो क्या होगा, भौकाल गाने का ही होना चाहिए और गाने का भौकाल है, मुझे अच्छा लगता
गाने का भौकाल है, काम का भौकाल होना चाहिए, नाम अपने आप बन जाएगा।
है। और नाम तो अपने आप बन
चलिए ये ये बहुत अच्छी बात है। तो अभी क्या प्लानिंग चल रही है Awanish Babu की, क्या तैयारी चल रही है और जो हमारे तमाम दर्शक हैं उनसे क्या कहना चाहेंगे?
सर तैयारी चल रही है और कुछ गाने जो वेस्टर्न स्टाइल के गाने हैं, तो तीन गाने हैं जिसको हम लोग रिकॉर्ड करने वाले हैं।
जी।
रिकॉर्ड करके उसका जैसे लॉकडाउन ख़त्म होता है तो अच्छा वीडियो शूट करना है एक अलग लेवल का, तो उसी पर हम लोग लगातार लगे हुए हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा अच्छा, शो वगैरह भी करते हैं अवनीश जी आप?
जी हाँ, बिल्कुल करते हैं, लेकिन अभी जब से सिलसिला चल रहा है तब से कोरोना पेंडेमिक आ गया है, कुछ होना
कोरोना पेंडेमिक। अच्छा, तो जो अ, लोग हैं, जो दर्शक हैं, बहुत सारे लोग चाहते होंगे कि Awanish Babu से हम बात करें, कांटेक्ट करें, उनका शो कराएं, तो कैसे पॉसिबल है ये बताएं ज़रा आप।
सर नंबर तो पब्लिक है ही, ऑफिशियल मेरा चैनल है, तो उस पर इवेंट के लिए चाहे किसी भी काम के लिए नंबर वहाँ दिया गया है, इजीली वो लोग कांटेक्ट कर सकते हैं।
अच्छा। अच्छा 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 नंबर दिया गया है। ओके ओके। अवनीश भाई एक और मेरा सवाल है, भोजपुरी एल्बम से जो भी कलाकार स्टार बनता है वो हीरो बन जाता है, लेकिन भोजपुरी एल्बम का स्तर दिन प्रतिदिन गिरता जा रहा है, बलगटी का दौर बढ़ता जा रहा है। बहुत सारे कलाकार आते हैं गायक बनने, कुछ पैसे घर से खर्च करके लगाते हैं, फिर टूट जाते हैं। तो भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री की हम बात करते हैं, बेसिकली सिनेमा के लिए सिनेमा वाले तो काम कर ही रहे हैं, भोजपुरी एल्बम इंडस्ट्री और भोजपुरी भाषा का विकास कैसे होगा, क्या सोचते हैं आप, ताकि आप बड़े अच्छे गीत गाते हैं, इस पर क्या सोचते हैं?
तो देखिए, किसी भाषा को आगे लेके जाना है तो उसके लिटरेचर पर फोकस करना होगा। मेरे कहने का मतलब है जो भी भोजपुरी के राइटर है और जो वो उत्तम क्वालिटी के होंगे, उस तरीके से लिख पाएंगे, तो जब वो अच्छे प्रोडक्शन देंगे, अच्छे गीत लिखेंगे तो अच्छे लोग गाएंगे।
हम्म। हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो जितना भी भोजपुरी का लिटरेचर है, चाहे जो भी इतिहास रहा है, उसको सजो के और चाहे एक म्यूजियम बनाए कि जो कंटेंट है भोजपुरी का इजीली मिल सके।
हम्म। हम्म कल्चर बेस पे हमको फोकस करना पड़ेगा।
जी हाँ बिल्कुल, तभी वो काम हो पाएगा।
हाँ, नहीं तो लोग तो यहाँ पे तुकबंदी मिलाते हैं भोजपुरी के जो राइटर हैं।
नहीं, तुकबंदी मिला के क्या होगा, आप किसी भी चैनल का एनालिटिक्स खोल के देखिए, जितने भी भोजपुरी यूट्यूब चैनल है, आप देखेंगे कि महिलाएँ बिल्कुल देखती ही नहीं हैं।
हाँ। हम्म। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छे से अच्छे चैनल का मैंने देखा है, नहीं महिलाएँ पूरे भोजपुरी से कटी हुई, ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट किसी का रहेगा, किसी का कुछ रहेगा, तो इसका मतलब साफ है कि महिलाएँ आपको नहीं देख रही हैं और उस वल्गैरिटी वो नहीं देख रही हैं और जो भी लोग फोर्टी फाइव एज के ऊपर है वो भी नहीं देखते हैं।
परिवार नहीं पहुंच पाता है। जी जी। हाँ है। कारण है बलगटी है। हाँ। जी। अभी भी बहुत सारे ऐसे परिवार हैं Awanish भाई जहाँ पे भोजपुरी चाहे कोई भी गाना हो भोजपुरी का एक बार प्ले होता है तो घर वाले ऐसे दिमाग में लगाते हैं अरे बाप रे कुछ बोल देगा चोली ढोनी टाइप का, तो ऐसा दिमाग में आ जाता है। तो ये कहीं ना कम कमी है ना।
इसीलिए तो वही देन है कि अब देखिए कि जो हरियाणवी गाने हैं, पंजाबी गाने हैं, इधर आके चलते हैं, लोग नहीं समझ रहे हैं, लेकिन उनकी डिमांड है कि हमको अच्छा सुनना है।
हाँ।
तो आप भोजपुरी में नहीं दे पाएँगे तो इंग्लैंड से भी लाएँगे, अच्छा गाना सुनेंगे, क्योंकि इंटरटेनमेंट हमको सब कुछ चाहिए और इंटरटेनमेंट के लिए वो कहीं से लाएँगे।
अच्छा सुनना। हाँ। बिल्कुल। जी जी जी। और सबसे बड़ी बात है कि हम अ, हिंदी सिनेमा के बाद सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, उसके बावजूद भी जो है हम धक्के खा रहे हैं।
धक्के खा रहे हैं और वर्ल्ड वाइड है भोजपुरी, ऐसा कोई कंट्री है जहाँ यहाँ के लोग ना हो, हर जगह है।
हाँ, हर जगह सुना जाता है।
उसके बाद भी उस चीज़ को ये लोग अच्छे तरीके से प्रस्तुत नहीं कर पा रहे।
बिल्कुल। तो आखिर कैसे विकसित होगा हमारा भोजपुरी, Awanish Babu को जरा बताएं।
सर भोजपुरी को विकसित करना है तो जो भी अच्छे लोग हैं उनको आगे जुड़ना पड़ेगा।
हम्म।
जैसे जो बुरे लोग हैं जो वो संगठित हो सकते हैं, जो लोग अच्छे लोग हैं उनको भी अच्छे लोगों से जुड़ना,
हम्म। लेकिन भोजपुरी में तो सबसे ज़्यादा बुरे लोग ही संगठित हैं ना।
तो वही चीज़ है ना, जब वो हो सकते हैं तो अच्छे लोग क्यों ना, उसकी इस बात के लिए आप अच्छे हैं जब एक एकजुट आप नहीं रख सकते हैं।
हाँ।
बहुत सारे लोग हैं, मैं जानता हूँ भोजपुरी में अच्छे अच्छे गाने बनाते हैं, अब बस वो आगे नहीं आ पाते हैं।
हम्म। ये एक और बात है, कहा जाता है कि भोजपुरी सिनेमा है चाहे भोजपुरी एल्बम वगैरह है, ज़्यादातर जो है वही चौक चौराहे अंडा ठेले की दुकान पे ही चलता है। यही कारण है कि परिवार भी कट जाता है और वही लोग दर्शक हैं और इसीलिए वो लोग बलकर्डी को पसंद भी बहुत सारे लोग करते हैं, ये भी कहीं ना कहीं सत्य है।
हाँ हाँ। ये
और परिवार कट जाता है, बहुत सा ऐसा नहीं है कि सब लोग बलगटी बना रहे हैं, बहुत सारे अच्छे गीत जा रहे हैं, उसके बीच पाँच सौ हज़ार में अटक जा रहा है और जो बलगर गा रहा है वो लाखों करोड़ों में पहुंच जा रहा है।
हम्म, तो वही तो कह रहा हूँ सर, भोजपुरी की जो ऑडियंस है वो लोअर क्लास जो ऑडियंस है वही लोग सुन पा, आप ये कह सकते केवल जो पुरुष होते हैं जो कहीं काम कर रहे हैं वो कर रहे हैं तो वो लोग ज़्यादा सुनते हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
जो अपर क्लास ऑडियंस है वह बिल्कुल कटी हुई है। अब आप खुद ही इंडस्ट्री के काफ़ी लोगों के इंटरव्यू ले चुके हैं, आपको पता होगा जितने भी प्रोड्यूसर होते हैं, कोई साउथ का होगा, कोई मुंबई का होगा, जितनी भोजपुरी कंपनियां हैं, कोई पंजाबी वाले मैनेज कर रहे हैं, कोई कुछ कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो यहाँ के अपर क्लास ऑडियंस है जिनके पास पैसा है वो यहाँ इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, क्योंकि अब कोई भी होगा वो नहीं चाहेगा कि मैं पैसा लगा के अपने भाषा को अपने कल्चर को बर्बाद करूँ, इसलिए वो पैसा नहीं लगाते हैं।
कटी हुई है। हम्म। हम्म। जी जी। हम्म। हम्म। जी। जी, तो ये बताइए अपर क्लास की जो ऑडियंस है उनको कैसे अपनी तरफ खींचा जा सकता है?
खींच उन लोगों के बीच में रहिए, उनको ऑब्जर्व करिए कि वो क्या चाहते हैं, कैसे गाने सुनते हैं, उनका क्या स्टाइल है, क्या क्लास है, उसके हिसाब से उनके लिए।
अच्छा, मुझे लगता है कि आप थोड़ा बहुत जो है सक्सेस हुए हैं इस मामले में, तू हंस के बोलू जान से, क्योंकि आपके गाने में बलगटी नहीं है फिर भी पैंतीस करोड़ लोगों ने देखा है, तो अ, कितना उसका जो व्यूज़ जो देखा जाता है कि महिलाएं कितना कनेक्ट हो पाई उस गाने से?
महिलाएं काफ़ी ज़्यादा कनेक्ट हुई और जो भी आप देखेंगे सोशल मीडिया चाहे हर जगह जो वीडियोज़ हैं, जहाँ महिलाओं की एंट्री होती है तभी वो गाना प्ले होता है मैक्सिमम।
हाँ। जी जी जी।
तो तो हमको तो महिलाएं ही प्रमोट की हैं, मुझे भरोसा आगे भी प्रमोट करेंगे।
तो जो हमारे तमाम दर्शक हैं उनसे क्या कहना चाहेंगे, आपका क्या संदेश है?
मेरा संदेश ये है कि जैसे आप लोग जुड़ रहे हैं लगातार ऐसे जुड़िए और भी लोगों को जोड़िए और जो एक माहौल अच्छा सा बना है इस माहौल को और आगे लेके चला जाए, अच्छा किया जाए भोजपुरी के लिए।
हाँ। लेकिन एक और मेरा सवाल है, सिर्फ आपके सुधारने से तो भोजपुरी सुधरेगी नहीं। देखिए आप अच्छे गीत, सीधा गीत गा के लोगों को अट्रैक्टिव तो कर रहे हैं, वहीं तमाम कलाकार, तमाम बड़े स्टार, बड़े नाम हैं, मैं नाम नहीं लूँगा नहीं तो बहुत सारे लोगों को बुरा लग सकता है कि वो खुद लोग बलगटी को प्रमोट करते हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए सर, कोई भी लहर कितनी भी ऊपर जाती है एक बार नीचे आते ही है। तो मैं एक ही लाइन कहना चाहूँगा कि वो जो भी हैं अब उनका आखिरी दौर चल रहा है, एक दो साल और उसके बाद कोई नहीं, भोजपुरी अच्छा हो जाएगा।
हम्म। आखिरी दौर चल रहा है।
अब बहुत लोग आ रहे हैं, मैं अकेला नहीं हूँ, काफ़ी लोग हैं।
अच्छा अच्छा।
और
यानी जब अच्छा करेंगे तो ही कुछ अच्छा होगा, बलगट्टी बस ये चार दिन की चांदनी है, फिर अंधेरी रात वाली कहानी हो जाएगी। ओके, तो अनीस भाई एक बार और हमारे दर्शकों को बता दीजिए अपने बारे में कि आप कहाँ के रहने वाले हैं, ठीक है, ये पूरा डिटेल बताइए।
हम देवरिया उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं सर।
जी। तो देवरिया यानी कहा जाता है कि देवर जिला देवरिया, हाँ, तो देवरिया के Awanish Babu हैं। आ, देवरिया यानी पूर्वांचल, अपना गोरखपुर, आ, पूर्वांचल का भाई जो है आ, लाखों करोड़ों लोग को दीवाना कर चुका है। तो अवनीश जी हमारी शुभकामनाएं हैं, आप खूब आगे बढ़िए और बलगटी मत गाइएगा भैया, जैसे आज गा रहे हैं वैसे गाइएगा, ठीक है ना?
जी हाँ बिल्कुल। आप।
बिल्कुल। तो अवनीश भाई से हमारी खास मुलाकात और आपने देखा कि अवनीश भाई ने हमारे सवालों का बड़ा सादगी से जवाब दिया। अब मेरा नाम विष्णु प्रभाकर, मेरे कैमरे के पीछे आशीष। नमस्कार।